हनोई, वियतनाम। कूटनीतिक शतरंज के एक शानदार खेल में यह एक शानदार कदम करार दिया गया था। उत्तर कोरिया के नेता किम जोंग उन ने इसी सप्ताह वियतनाम में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात के दौरान व्हाइट हाउस प्रेस कोर द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा होटल बुक किया था। साउथ कोरियन मीडिया और विशेषज्ञों ने इसे किम के लिए एक वीर और जानबूझकर की गई रणनीति के रूप में उद्धृत किया, ताकि अमेरिकी प्रेस को अपने हर कदम को उजागर किया जा सके। अमेरिकी कैमरों के अपने हर कदम को उजागर करके किम जोंग उन का संकेत हो सकता है कि वह निर्धारित हैं संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ संबंधों में सुधार के लिए अपनी इच्छा शक्ति के बारे में एक मजबूत संदेश भेजने के लिए। सेयोन इंस्टीट्यूट के एक उत्तर कोरिया विशेषज्ञ चेयोंग सेयोन चान ने कहा कि किम के आने से पहले, लेकिन मंगलवार को किम के वियतनामी सीमा स्टेशन पर पहुंचने के कुछ मिनट बाद वियतनामी विदेश मंत्रालय ने मेलिया हनोई होटल की घोषणा की, जहां किम जोंग उन रह रहे हैं। अब प्रेस क्लब की मेजबानी करने वाले सैकड़ों अमेरिकी पत्रकारों को ट्रंप के साथ अपना दूसरा शिखर सम्मेलन आयोजित करने के लिए 24 घंटे से कम समय के नोटिस की मेजबानी नहीं करेगा। व्हाइट हाउस प्रेस पुल को इसके बजाय एक साझा काम करने के लिए जगह दी गई थी, जो कि Viet Friendship Cultural Labour Palace में पत्रकारों के आने जाने के लिए स्थापित किया गया था। एक विशाल सोवियत युग का मेलिस मेलिया से कुछ ब्लॉक दूर था। यह स्पष्ट नहीं था कि पत्रकारों के साथ क्या हुआ था। मेलिया में रहने के लिए बुक किया था होटल में पिछले साल सिंगापुर में ट्रंप के साथ अपने पहले शिखर सम्मेलन के दौरान किम रुके थे। नेता की तस्वीर लेने वाले कुछ मेहमानों ने उन्हें हटा दिया था। किम और ट्रंप बुधवार और गुरुवार को वियतनामी राजधानी में मिलेंगे, जहां वे अपनी परमाणु हथियार कार्यक्रम को छोड़ने के लिए एक उत्तर कोरियाई प्रतिज्ञा पर एक समझौते पर पहुंचने की कोशिश करेंगे। मेलिया व्यापक रूप से थी हनोई में अपने प्रवास के दौरान किम की मेजबानी करने की उम्मीद की गई थी। सूत्रों ने बताया कि पिछले हफ्ते उत्तर कोरिया के नेता वहां रहेंगे और किम के विदेश मंत्री री योन हो ने पिछले साल नवंबर में वियतनाम की यात्रा के दौरान होटल में खुद को बनाया था। करीन के करीबी उत्तर कोरियाई नेता से कई दिन पहले हनोई पहुंचे सहयोगी किम चांग सोन ने भी होटल का निरीक्षण किया। इन संकेतों के बावजूद, और जैसा कि सरकारों और मीडिया संगठनों ने दोनों नेताओं के बीच बैठक से पहले हनोई होटल के स्थान के लिए हाथापाई की, मेलिया था व्हाइट हाउस प्रेस के लिए अभी भी एक स्थान के रूप में माना जाता है, जब तक किम अपनी ट्रेन।
से पैर नहीं लगाते हैं। पहले स्थान पर समझना मुश्किल था। उत्तर कोरिया के विशेषज्ञ चेयोन ने कहा कि किम के पहुँचने के बाद एल, कोई आश्चर्य नहीं कि मैं इसका कोई मतलब नहीं निकाल सका। शीर्षक को छोड़कर यह कहानी एनडीटीवी के कर्मचारियों द्वारा संपादित नहीं की गई है और एक सिंडिकेटेड फ़ीड से प्रकाशित हुई है।